कि हलो मेरे प्यारे बच्चों आप सभी का वेलकम इस ब्यूटिफुल प्लैटफॉर्म पे जिसका नाम है कीप लर्निंग बाइस वप मिल मैं स्वप मिल आए आज हम शूरू करेंगे माइन स्टैंडर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर वन सेट हमारा चाप्टर चल रहा ह है लेक्शिर नमबर 3 है जिसमें हम वेन डाइग्राम के बारे में पढ़ेंगे और सेट के बारे में भी किससी तरह इससे कोड़ेट किया जाये यानि हम सबसेट के बारे में पढ़ेंगे फिर बच गया तो हम प्रैक्टिस एट 1.3 कंप्रीट ही करेंगे ठीक है सो सबसे पहले शुरू करते हैं वेंड डागराम आखरे होता क्या है ठीक है उसके बार में पढ़ते हैं कि देखें वेंड डागराम यानी ठीक अगर में डागराम पढ़ना है सवेंड डागराम यानी ब्रिटिश लोजीकल जॉन बेंडिया ने वास्तु यह और यह मैंधमेटिस ने यह उन्ने क्या प्रैट को रिप्रेजिंट के लिए क्लोस शिगर का युश्य मानलो कुछ इस त any elements such representation are called Venn diagram the top says car can I'm work Venn diagram in John when is mathematician name is car I wish that if he said did I get cafe you see use here when diagrams are very useful in order to understand and illustrate the relation ships among sets and to solve the examples based on so what man like a Manlo क्या आपके पास पाच डिफ्रेंट डिफ्रेंट कलर के क्या है पत्थर है पर आपने इसे circle में close figure में बार ले वह इसे नाम दी दिया ए तो यह क्या होगे Venn diagram होगे है ना हुई ने में diagram तो similarly इसी तरह हम sets को भी elements को भी एक close figure में रखे इसे नंबर दे सकते हैं मान लो example के लिए कि मान लो कि हमार पास set A है जिसके अंदर कुछ elements है 12345 और अगर मुझे वें diagram में करना हुआ तो मैं कुछ इस प्रकार एक close figure लोंगा जरूँए नहीं है कि इसी तरह close figure ले आजाए आप circle भी सकते हैं स्क्वेर भी ले सकते हैं आपकी सबसे कोई भी पर close होना चाहिए चीक है close होना चाहिए तो यह पर close figure है वह आप एलिमेंट रख दिया हमने 1 2 3 4 & 5 और उतने अधिमेंट एसे नाम दी दे एसेट कितना एजी है तो यह रहे वह मैथेमेटिशन 1834 से लेके 1920 तक यह फेमस बुक उनका लॉजिक ऑफ चांस बुक बड़े फेमस बुक था जो लॉजिक और प्रोबिलिटी में लिखा एक्जामपल है नहीं एक्जामपल हमारे पास है सेट बी इस सेट अफ आल एक्स अच्छ एक्स अच्छ एक्स इस लेस्टन और एकल टो जेरो और ग्रेटर दन और एकल टी इसन इंटेचर अगर मैं बी सेट को रिप्रेजन करो तो यह कैसे आ जाएगा माइनस या पी लेस दैन और इकल टो का साइन है इसलिए जीरो का अंच्छ एक्ड़ू का साइन होता तो जीरो लेते कि हाँ नहीं लेते ठीक है तो यह रहा सेट अब इसे इवेंट डाइग्राम में किस प्रकार रिपेजिन करना है यहां पर किया है एक बॉक्स लिए ठीक है न जरूरी नहीं है कि सरक्री लिए जाए बॉक्स लेंगे ठीक है कि इस तरह और सभी एलिमेंट्स को यहां पर रख देंगे आपके और के साथ कैसे भी रख सकते हो ज़रूरी नहीं है कि यहां पर फॉलो है वही पैटन हो जिए ठीक है विसे नाम देन देंगे हम कैपितल बी इतना इजी है है ना इजी अब हम पढ़ेंगे सब्सेट के बारे में आखिर सब्सेट क्या होता है इस ए अन बी आर दू गीवन सेट्स एन एवरी elements of the state b is also an element of state a then b is a subset of a which is symbol symbol symbolically written as b is a subset of a to the ship कितना easy है बस आपको ज्यादा इंग्लिश में बड़ा चला के इन नहीं कहा है एन इडिज रीड़े आज बीजिस अप्सेट आफिए यानि हुआ क्या है कि मान लो हमारे पास एक सेट है कि जिसके अंदर तो फॉर सिक्स एट एंट एंट एसे numbers एक इवन numbers एजिरो फॉर फॉर एट और एक बी सेट है जिसके पास फॉर एट शिक्स दो नवबर तो देखो सब सेट का महिए कहना क्या होता है कि बी के पास अगर जितने भी element है वह सभी element अगर एक के अंदर हो यह फॉर एट शिक्स या पुर फॉर एट शिक्स एक अंदर हो जो जो बी होगा वह सब सेट हो जाएगा एका तो उसी लिखिंगे कैसे बी इस सब सेट ओफ ए यानि बी के पास जितने भी elements है वह सभी element एके पास है ही है यानि होगे ही होगे तब ही वह उसका सब सेट है एक क्या कहिए रहा है बी इस अ इस सब सेट आफ ए यानि बी के पास जितने ही element होगे वह सब भी एक के पास होंगे ही होगे इसे डाइगरामिक लिए कुछ इस तरह लिखा जाता है मान लेजिए ए सेट है ठीक है एक्जामपल के लिए हमने कुन से एक्जामपल लिया दे टू फोर सिक्स एट और टेम और यहाँ इसके अंदर यह रहा बी सबसेट इस नाम देजे बी तो एक के पास भी फोर सिक्स एलिमेंट है और बी के पास भी खुद के फोर सिफ एलिमेंट है ठीक है यह हो जाएगा हमारा सबसेट एक एक्टिविटी देखते है एक सेट अफस्तुरेंट इन अ क्लास एंड सेट अपस्तुर अस्टूर्ण को स्विमिंग आती है इन दोनों में अगर सेट बनाया जाए तों सबसे पहले सबसेबराव सेट बनाएंगे जिसके के अंदर होंगे सभी सुदेंट्स और सुदेंट्स कि रिख यह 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 नाम दे इसे वह यह आ जाएंगे सभी सुदेंट सुदेंट्स इन अप्लास आपके क्लास में जितने भी सुदेंट्स होंगे और सभी है ठीक है उसके बाद एक छोटा सेट लेंगे ठीक है इस नाम देते भी और यहाँ पर क्या है सुदेबू कहां गयां शीग जो दियर सकते अब आपको फिल्ट आ रहा है कि सभी सुदेंट्स युला के बाद सेटों ऑर च्छोटा सेट जिन में से कुछ बच्चों को सुमिंग आती आप जिनेये स्लिनेता सभी क्लास का बच्चे से इसलिए वह बी क्या हो गया सब्सेट हो गया समक्राइगे बीज़स अब सेट ऑफ एग अब कोशन देखते क्या कहा रहा है सेट आप अस्ट इनक्लास सेकंड क्या है सेट ऑप सुड़न हो केन राइड बाइसिकल इन द सेम क्लास तो हम कहेंगे या अगर हम एक दूसरा ऑप इसलिए बनाना पड़ा याप हम बनाएंगे वहाँ उसे सी नाम देंगे और कहेंगे कि इन स्टूड़न्स को साइकल चलानी आती है जरूर नहीं कि सभी को चलानी आती होगी हो सकता है जीने स्विमिंग करना आता है उन्हें साइकल ना चलाने आती हो जो साइकल चलाता है वह भी स्विंग तो ओ गहीं होगे तो यह जो शुदंट है लाएग जो बाइक कर रहे है वह सब से होंगे कमप्रीट स्व्डट की तो हमें क्या करना तो वेन डाग्राम फोलें सब्चेट इन सब्चेटों का वेन डाग्राम निकालना था निकाल जेते यहां पर फर्स्ट तो यहां सेकल यहां पर लिखेंगे तो दून्स औरेंगे वो कैं राइड बासिकर टिक नेस्टेकर क्यों नेस्टेकर क्यों प्रूट्स नेस्ट फ्रूट्स इन फर लाग्राइग जिवन आस फोलोव अ से दून फ्रूट्स इन फम दिवन फोली लुट्व गॉट गोर्णे वैंगो जैक्षू चिको जामून चिकुजामून चुक्ड़ अब्स पनापल शुद्ड इस सबसेट फूट्स उबट विट फून सीड विट मोर दिन वट ची तो च्बीक और सबसेगे और आपके घ बड़ा सब्सेट लेंगे I mean बड़ा सेट लेंगे यह रहा बड़ा सेट यह रहे सभी गिवन फ्रूट का सेट होगा ठीक है All Fruits इन में से एक छोटा सब्सेट होगा जिन में क्या है सिर्फ एक ही सीट से ळींगेन मैंगो में होता है इन मेंगो हो गया पर जामून में होता है जो फिर प्लम में भी हुता है वह जब दुस्ता सेट बनेगा मल्टीपल सीट्स है मल्टी सीट्स इस में क्या हो गया मैं बहुत सारी सीट्स होते है और इंज हो गया है इसके पार जैक फूट हो गया और फिर चीकू हो गया चीकू में भी दो से ज़्यादा सीट्स होते हैं चीकू हो गया फिर कस्टड एपल हो गया तो यह दूनों क्या है सब्चेक्ट आफ ओल फूट्स तो कहा है समझ अब यह कुछ तो क्यों गोड़े जर्ट एक यह से निए सट अपने और आए आए सट आप निए सट आप नवर आए से लिस्ट आप नवर को अगया अच्छानिया निए सबीन नमबर देड मानव नोग रो माइनस फूर माइनस थी माइनस ट्री माइनस तू यहा से लेके यह 012 all positive numbers और नैचल नमबर में सिर्फ 1, 2 और सो ओन तो सभी नैचल नमबर इंटिक्रेशन में आ रहे हैं तो हम कहेंगे कि नैचल नमबर जो सबसेट आफ आए इसलिए हम यहाँ पर सबसेट आफ आई से कहा है ठीक है इसके बाद देखें सेट पी यह सेट आफ और एक सच्छ डैट एक्स इस स्क्वेर रूट अफ 25 एस इस स्क्वेर रूट आफ 25 अगर मैं पी को स्वाल करता हूँ 25 का स्क्वेर रूट कितना एगा 5 2 x की वेल होगे 5 S y set y the set of all y such that y is integers between minus 5 25 and as those say ются whole zag g ah minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5 जासे यहां तर 1325 लेट्स राइट दसेट पी अवह यहांपर क्या होगा है प्लस माइन जबादो यानि एक्स के अंदर प्लस फाइव और माइनस फई जाव हम रूट करते ना तो प्लस फाइव प्लस मानस फाइव बोनों वैलिव जाते हैं ठीक है ना रिकी माइनस फाइव क और एस के पास माइनस फाइव भी है प्लस फाइव भी है सो मिया से कह सकते हैं कि पी जस सब्सेट आफ एस कह सकते हैं ना देखिए आपर कहा है हमने कि नेक्स टेक्ट रिमेंबर दीस एवरी सेट कि अगर मानलो एसेट है तो मैं एको खुद का सब्सेट मान सकता हो कि खुद के सभी एलेमेंट खुद के पास ही है इसलिए वो ए इस अगर empty सेट इस अगर empty सेट है जिसके पास कुछ है यह नहीं वह भी subset of A होता है क्योंकि कुछ है नहीं एक के बाद वह हो गए होगा ठीक है ना होना भी एक सब्सेट होता है अगर A is equals to B है मानलो एक A है और एक B सेट है दोनों सेम है जो हम यह कह सकते हैं कि A और फिर दोनों boy और वी कए कि यह अंब एक है Grid कि मिर्च के सकते कि अच्छुण है अ देखे आपर एक्क्यूटी देखते हैं एक एवरी स्टुड़न्ट शुट टेक नाइन ट्रेंगुलर शीट्स आफ पेपर एंड वन प्लेट नंबर फॉम वन को नैज आपको क्या करना है ट्रेंगल कट करना है पेपर शीट्स को और हर ट्रेंगल पे वन से लेकिन नाइन तर द smilespay कंटे पाई मर लिखने थर ट्रेंगल पे यानि एक ठ्रेंगल पे एएख ही नंबर एवरी और वन शुट किप सम नंबर्ट्राइंगलीनि ट्रेंग व्लेट द्तॉट पास प्लेट लेट लेने Hugh पलें आपको दूषए प्लेटपर सब्स्वरिक्स अमबरा कसम पेड़ कि यह माले सुजाता ने इतने नंबर रखे हमीड ने मुक्ता नंदिनी और जोशब लुक अधे प्लेट सुजाता सुजाता की प्लेट हमीड मुक्ता नंदिनी जोशब विद नंबर इनके सभी सब्सक्राइब को लिखना है तो हम लिखेंगे सबसे पहले सुजाता की लिए तो एस इस शेट आफ और एक्स अगर अगर आप इसे ध्यांज देखो 13579 सब्सक्राइब और नंबर है है और नंबर सो एक सच देट एक्स इस एन हम लिखेंगे और नंबर और नेच्टरल नंबर ठीक है ना ऐसा भी लिख सकते है नंबर फ्रॉम वन से लेके 9 तक फिर हमीड के लिखेंगे लिखेंगे है एच इस एट अफ और एक्स सच देट एक्स अब एक्स क्या है टू फोर शिक्स एट इवन नंबर इस एन इवन नैच्टरल नंबर वन से लेके नाइन तक उसके बाद मुक्ता मुक्ता के पास सभी स्क्वेर नंबर यह है तो एक्स इवन बिलॉंग्स टू नैच्रल नंबर एन एन इस लेज देन त्री त्री का स्क्वेर नाइन है फोर का स्क्वेर शिक्स है कि इसके पास नहीं है तो एका नंदिनी के बारे है तो सेट एन इस सेट अफ अल एक्स सच दैट एक्स बिलॉंग्स टू नैच्रल नंबर वन से लेके नाइन तक सभी नंबर इसके पास है ना वन टू त्री फोर फाई शिक्स एवन एट ना फिर आएगा जोशब so j is a set of all eggs such that x belongs to egg the set j is a set of all eggs such that x is a of the hook app kya is myself prime number it prime number one two okay one select 10 तक इतने प्राइम नंबर से वह सभी उसके पास है ठीक है या फिर वन से लेके 9 तक हम कह सकते हैं सभी नंबर उसके पास है ठीक है तो इस एक एक्जाम्पल है मर पास इस एक्जाम्पल को सब्सक्राइब करते हैं कि समसेट्स और गिवन बिलों मर पास ए बी सीडी आए चापाच सेट है डिसकर्स और डिसाइड वीच आप दो फॉलेंग स्टेट्मेंट आर्ट तो सबसे फास देखें एज़सेट आफ बी 1 046 का अबसक्राइब माने लन नंबर सरी के पास और दोन ब्लैंग के पास शिर्फ नामबर निखिक के पास जिफ निए टेफल resposta साहति ब मार्मर इंग है जीरो बबहुड निखोट्रटेभल में जीटनी आए नमबर साते है माइन Created गाम बचे पास जीरोल्ट we के डेबल में जो आएंगे और इंटीजर सिम्मींटीजर से स्व हम यहां से ऐस्ट ऑफ बी सी और डी कह सकते हैं क्या क्या बीक के पास फोर सिख्स है इल्कूल है क्या सी के पास टू है नहीं है यहां कि तो एको में ऐसे दियुका सप्तेट मान सकता पर सी का नियुका नान सकता और नाहीं धी दी का मान से को Umet ड के पास भी तू नहीं स्व माश जे ऑल बिक्तारओं डीक नहीं है व्यां स्वाख सते चैंच दाररर टॉ Wallace 123 क्या भी सब्सेट सभी का नहीं है कि नहीं इसके पास इसके इसके वैलियु रहाएं इसके पास नहीं सिपना यह चाही यह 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 हो गया आप फॉल्स होट यह दूनों क्या है फॉल्स आप देख यूनिवर्सल सेट क्या कर रहा है think of a bigger set which all accommodate all the given sets under consideration which is general known as universal set यानि जिसके अंदर सभी numbers आते हैं उसे का जाते हैं इसे का जाते हैं इन्युवर्सल से हम ऐसे consider करते हैं कि जिसके पास सभी numbers है तो सब्सक्राइब हम इन्युवर्सल से मानलो कच्चे मैं जितने बी इसे सब्सक्राइं पाड़ेगा सब्सके करने मीट सब्सक्राइब बांना ना घूर हम्पेर करना पड़ेगा जितने भी इसक दिविजन है नाइन स्टेंडर्ड के A B C D E उन सभी को एक सेट मानना पड़ेगा और फिर उन में से कौन से बच्चे अपसेंट रहते हैं उनका सेट बनना पड़ेगा तो हमारे लिए जो पूरा कम्प्लीट बड़ा सेट हो गया जो सभी डिविजन को इंक्लूट कर रहा है जुम ख़िए उनिवर्सल सेट यानी जिसके पास सभी नंबर्स होते है ठीक है वोगया आ मारा उनिवर्सल सेट फिर होता है कौम्प्लीमेंक आफसेट क्या होता है सपोर यू इनिवर्सल सेट इस बीज़ सबसीट फ्यो फिटिए प्यूब एर इले कॉर्या theory और यानि मालो यह सेट है इस पास 24368 एलिमेंट और यह रहा हमारा बीसे जिसके पास दो एलिमेंट ए ठीव ए तो यह बचे हुए एलिमेंट है ठीके ना बचे हुए एलिमेंट को हम क्या कहेंगे is compliment set है टूफ्र या फिर इसे डी डास से डिनोट किया जाता है या फिर power में सी लिख के भी डिनोट किया जा सकता है है जो इसका आप कहने का मतलब यह है कि अगर कोई भी से ओनिवर्सल सेट का सबसेट होता है तो जो बचे हुए इलिमेंट होते हैं बचे हुए एलिमेंट को क्या का जाता है सबसे कॉंप्लिमेंट आफ सबसेट का जाता है मानों लोगों यह डागराम है यू स्टेंड फोर इनुवर्सल सेट यह रहा सबसेट जिसके पास टू सिक्स एट फोर टेन नमबर से एक आ गया और यह जो बचे हुए नमबर है यह होते हैं कॉंप्लिमेंट आफ सेट है कि सबसेट यहां पर इनुवर्सल सेट है यू इसके पास सभी नंबर से भी सबसेट आफ यू सो 391130 जो बचे हुए नंबर है 180 और 90 यह क्या होगा है कॉंप्लिमेंट आप सेट जेखो यहां पर लिखा है वी डैश इस वान इस उपल स्वान इ कि ही मिलेगा किया मिलेगा बीखी मिलेगा कॉंप्लिमेंट आफ सेट एई इस इस इट सेट एट सेट इट सेट इस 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 यहां पर कहेंगे कॉंप्लिमेंट आफ सेट ए या फिर सेट बी इस दो सेट बी इट सेट यानि किसी कॉंप्लिमेंट सेट का फिर से कॉंप्लिमेंट लेना हो गया तो वोग जो पहले जो सेट था वही हो जाएगा यानि nちょ इसके यह कुछ प्रपर्टी से नो एलिमेंट्स आर कॉमनी ए एंड सेट ए पता है कि कॉम्प्लिमेंट्स एड क्या होता है जो बचे हुए नंबर से ठीक है तो कॉमन तो नहीं रहे ठीक है फिर एज यह सब्चेट आव यू एन एड़ाज आज आव अल्सों सब्चेट आव यह यूनिवर्सल सेट के अंदर मानलो यह कॉमन एलिमेंट्स है और जो बचे नंबर है यह भी तो इसके सब्चेट हुए ना यूनियन के कि कॉम्प्लिमेंट आव सेट यू इसे एंप्टी सेट तो यूड़ाज इस फाइट जो अजे यह लिएंपिशच क्या होता है कम हम्प्लिमेंट आप से रूसए होता है का कॉम्प्लिमेंट ऋप्लिमेंट इसा कि और अरव अ करेंथर्क क्हां औरчес हagtद क्या अधिसलों मेंक्ट इस एजई है अब्गरन सेट हुआई बड़ा तो उसके जो इसके पास एलिमेंट नहीं है अगर मैं एंप्टी सेंट का कॉम्प्लिमेंट लो तो इट्सेल्फ मुझे क्या मिलेगा यूनिवर्सी मिलेगा तो यह आपको अच्छे से ध्यान रखना है इसके बात प्रैक्टिस टेट 1.3 शुरू होता है जो हम नेक्ट अगर आपको सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे तो चैनल को शेर कीजिए लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए जाज जैते चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो थैंक यू सो मुझ वर्जिंग इस वीडियो हैव नाइस डेडियर